दोस्तों नमस्कार कैसे हैं आज मैं आपको एक बिजनिस का बहुत अच्छा मोडल उसके बादे में बताने जा रहा हूँ जैसा कि आप जानते हैं आप इस चैनल पर आते हैं यहाँ पर बिजनस से समय बहुत सारी बाते हैं। और साहेता भी मिलती है तो आज मैं एक ऐसे मोडल के बादे में बताना जा रहा हूं जिस पर आप सभी लोग बहुत सारी लोग आप मैंसे लाखों करोने लोग काम भी कर रहे होंगे और जानते तो करीब करी सभी होंगे लेकिन ऐसा है कि जानना और पूरी तरह से घ्यान होना दोनों मलग बात है आज मैं आपको फ्रेंचाइजी बिजनस मोडल के बादे में बताना जा रहा हूं फ्रेंचाइजी होती क्या है कैसे ले जाती है क्यों लेना चाहिए या लेनी भी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए उससे क्या फाइदे है फ्रेंचाइजी देने वाले हो प्यूमा है या खाने के मामले में आ जाओ आप हल्दी राम है मैं डूनाल्ड है पिज्जा हट है या इसी तरह के मतलब यह हर छेत्र में बड़ी-बड़ी कंपनिया है और यह फ्रेंचाइजी मोडल दोनों के लिए देने वाले के लिए और देने वाले के लिए उस नाम को बनने में बहुत साल लग जाते हैं साला लग जाते हैं तब याकि वह बन पर्टा है और बहुत करनी पड़ती है है अब अगर आपना कोई कई बिजिन्स करना चाहते हैं जैसा कि हम कई लोगों का मन की रोजगार में करना है कोई तो रोपजी नहीं करनी है नौक सारी चीजी आप जहां देखो जो सीज देखो की हर चीज पैसालों लगगा नहीं कि आपका ब्राइं कि दम फेमिस उुसमें भी बहुत समय करें अंतों और जब तक एक टेंडेंसी है लोग बड़े ब्रांड के पहना बड़े वन पहना या बड़े ब्राइट के प्रोडक्त हाइदना पसंद करेगा तो उसमें क्या है हमें एक बना-बनाया मोडल मिल सकता है आम व्यक्ति को जैसे सब मैं ब्यापार खुलना चाहता हूं इन्वेस्टमेंट्ट तो इसमें भी होता है इन्वेस्टमेंट्र अवले जो इसे पिजाटै और आपका में वहता है इसमें क्या करते है इसमें आपको आउटलेट खोलेंगे सादा कुछ करेंगे कई यह चेसे एक छी खर्जा करना पड़ता है और सब्सक्रह C मेक डॉनाल्ड के पूरे स्नों करें ऐसी हो करूद बहुत सब जगे सेम नहीं तो क्योंकि कोपको अब क्यों को सिख्जान मोड्ल इलाग है क्या इस धिया वो कुछ को चेरिये में जैसे भारत में कम से कम 20-25 प्लांट 30-40 प्लांट होंगे उनके अलग लग जाओंगे उनका एक करेक्री होगा इस जगे इस जगे में आपको बेचना है तो आप जिस व्यक्ति में फ्रेंचाजी ली है पेफसी बगरा की तो उसको टेक्नलोजी मिलेग और प्रॉफिट मैंसे हिसे दाई लेगे क्योंकि उनका ब्यापार कर रहे हैं उनका ब्रांड का यूज कर रहे हैं उनका काम कर रहे हैं बस ऐसा कह सकते हो कि मैंने एक फैक्ट्री बना के देदी और चलाने के लिए अपने किसी पड़ोसी को रख लिया कि भाई तू चला 90 मेरे 10 रुपिया ते दे तो यह में मोटा मोटा सा ग्यान दे रहा हूं उधान बहुत सारा सिस्टम हो सकता है अब यह अलग है और इसके बाबाए मगडोनाल्ड वगईर की इनकी फ्रेंचाइजी का सिस्टम अलग है कई कंपनियां ऐसी होती है जो सारा कुछ बोलती है तु और टाटा के नाम की इंबोसिंग करते हैं इसके अलावा टाटा को उसके नाम को यूज करने के लिए नाम की फीस देते हैं एक नाम को यूज करने की फीस है वो हल महीने या हल साल या जैसा भी है वो देते हैं तो इस तरह की भी फ्रेंचाइजी मोडल है तो फ्रेंचाईजी मोडल 4-5 तरीके के होते हैं और हो सकते हैं डिपेंड करता है company to company कैसे करना चाहतेगा आप फ्रेंचाईजी देने वाले को क्या फायदा होता है सबोच करिए डिली के एक company है और उसके पास जो संसादन है जो सोसेज है उसके हिसाब से पैन इंडिया में मतलब अपना व्यापार करना चाहती है लेकिन इतना बड़ा देश में और देश से बाहर संबब नहीं है तो इन्होंने क्या किया अपने business को अपने सामान को बेचने क के लिए रेटेलर करी है साथ में कुछ कुछ जगे पे दोने एक फ्रेंचाइजी मोडल दे दिया है फ्रेंचाइजी मोडल जिसमें company का सादा सामान उसके पास रहेगा उसमें आपस में profit sharing हो जाएगा और वहां से आगे distribute करने का या उस एक particular जो दिया हुआ एडिया है उसम और या द्रहिए के product में नहीं हो सकती है फ्रेंचाइज जनरली ऐसे product में ज्यदा होती है जिसमें जिसका सीधा संबंद customer से होता है दारक्त कस्टमस से होता है वैसे customer से हर्द चीज का संबंद होता है लेकिन ऐसी चीज छिशे जिनका समबंद डारेक्ट होता है जैसे की McDonald's क बखाना है ठीक है आपका किसी गाड़ी की फ्रेंचाइज ही है वो डिल्ली की कंपनी वो बना दी गाड़ियों को और आगणा में बेच रही आगणा में एक श्टोर को लिया उन्होंने उसमें मतलब उसको फ्रेंचाइज देती वह आपके नाम का यूज करके आपको पीच र जाता है उसकी लाइवल्टी पूरी नहीं होती है हर जगे उसकी लाइवल्टी नहीं होती है उसके काम को कुछ आदिमों ने समाल लिया ऐसे कह सकते हो एक पेड़ की बहुत सारी ब्रांचे जहें साखाई है तो हर साखा अपना अलगलग का रही है लेने वाले को फाइदा ह बनाने उन्होंने बहुत महनत करी और उस महनत की वाय से उनका बना उसका फाइदा आपको भी मिलेगा बहले ही थोड़ा कम हो लेकिन वह जल्दी भीकेगा ज्यादा वहीं आजाएगा तो यह है दोनों का फाइदा है अब मैं आपको बताता हूं कि अगर फ्रैंचाइजी बादे में पूरी त्यक्याद करें क्योंकि आजकर ओनलाइन का जमाना है और इसमें बहुत सारे फ्रोड भी है आपको पता नीच चलेगा कब किस ने लगा दिया तो आप क्या करें आप उस ब्रांड की त्यक्या आद करें उसके में आदमी से मिले जाकर उसके हैड उपस मे करेंगे मार्केटिंग सेल्स और एडबटाइजिंग में क्या फाइदा देंगे कितना मतलब यह करेंगे यह साथी चीज़ों के आपको ध्यान देना होगा कंपनी का पिछले तीन चार पांस साल का रिकॉर्ड देखिए कि इसके जो इस्टोर ने जिनको फ्रेंचाइजी द शब्ण की सर्फरिण और अपने बगील से पढ़ए उसे संझेव कुद पढ़ए वरकिल से पढ़ए हैं जवह जाए जाए आधिया तो आप उसकी सातों के आधिन हैं और जो वो कहाईगा जिस रहाद से उसमें पर निक्सक्राइब लिखा है उसके को करना होगा यह चीजिए तो इसलिए जो भी इसको भी लगाना पड़ेगा थोड़ा सा आगे थोड़ा पीछे हो जाए कि बाविस्कों किसी देखा नहीं है तो मुझे उमीद है आपका आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा इसके लाव बहुत सारी कंपनिया है हर कंपनी हर चाहे खाने के मामले में हो कपड़े के मा या फिर मतलब आप यहां पर कमेंट करके पूछ सकते हैं मैं उसका जवाब होगा नमस्का थंक्यू दनिवाद